हेलो दोस्तों, आज हम लोग जानने वाले हैं Average fixed cost किस चिड़िया का नाम है और Average fixed cost से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं। One of the most important topic cost chapter micro economics की बात चल रही है। आज Average fixed cost को हम लोग ओपन करने वाले हैं और जानेंगे कि ये किस किस लेयर में चलेगी। ये हमारा आज का टॉपिक है दोस्तों, Average fixed cost. आप हैं मेरे साथ, यानी कि आपके अपने दोस्त नितेश बजाज के साथ अपने YouTube channel 1 to 1 classes पे। आज का हमारा टॉपिक Average fixed cost. तो दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों Average fixed cost AFC क्या होती है दोस्तों। बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है इसका कि जब मैं TFC को N से आउटपुट से डिवाइड करता हूं तो मेरा AFC आ जाता है। तो Average fixed cost हमारी per unit total fixed cost है। जब भी आप किसी भी चीज को N से डिवाइड करेंगे तो वो पर यूनिट वैल्यू निकल के आएगी। तो AFC की डेफिनेशन भी आपके सामने आ रही है कि Average fixed cost हमारी per unit total fixed cost है आउटपुट को प्रोड्यूस करने की। पर यूनिट का मतलब एक आउटपुट को बनाने में कितनी फिक्स्ड कॉस्ट लग रही है, एक आउटपुट को बनाने में on an average, that is called average fixed cost. Numerical explanation से समझते हैं कि क्या है। न्यूमेरिकल आ गया, चलो भाई न्यूमेरिकल देखते हैं, उससे थोड़ा और क्लियर होगा। चलिए मान के चलते हैं हमारे पास आउटपुट है 0 1 2 3 4, ठीक है, और हमारे पास TFC दे रखी है क्वेश्चन में आपको कि 20 रुपीज़ है, 20 20 20 20 एंड 20। तो AFC के लिए दोस्तों मुझे कुछ नहीं करना, मुझे इस TFC को आउटपुट से मतलब N से डिवाइड करना, आउटपुट से डिवाइड करना है, ठीक है। आप N लिखना चाहें N लिख सकते हैं, कुछ लोग Q भी लिखते हैं और आउटपुट लिखना चाहे आउटपुट भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। डिवाइड करके देखते हैं। 20 upon 0, 20 upon 0, 20 upon 0, 20 upon 0, काफ़ी मुश्किल कैलकुलेशन है, पता नहीं, इन्फिनिटी है। 20 upon 1 20, 20 upon 2 10, 20 upon 3 6.67, 20 upon 4 5। एक और निकाल लेते हैं, फिफ्थ यूनिट पे भी पता चल जाएगा हमें। 20 अपॉन 5 भी अगर मैं निकालता हूँ तो उसमें आ जाएगा आपका 4, ठीक है। तो ये मेरा AFC है, Average fixed cost निकलती है जब मैं टोटल फिक्स कॉस्ट को यूनिट से आउटपुट से डिवाइड करता हूं तो मेरे पास आती है दोस्तों Average fixed cost. तो per unit, I repeat, per unit total fix cost को Average fixed cost कहा जाता है। डेफिनेशन आपके सामने आ रही है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपके सामने है।
चलिए अब इसके ग्राफ को कंस्ट्रक्ट करते हैं और देखते हैं कि ये क्या क्या क्वेश्चंस को लेकर आई अपने साथ में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे ग्राफ आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। बनाने को भी आ सकता है कि आपको Average fixed cost को प्लॉट करना है, शेड्यूल आपको या तो दे सकते हैं या फिर आपको शेड्यूल भी हाइपोथेटिकली खुद एज्यूम करना है और उसको कंस्ट्रक्ट करके दिखाना पड़ेगा। ये टॉपिक आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं, इसको बहुत अच्छे से समझेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए दोस्तों AFC को प्लॉट करके देखते हैं कि AFC कैसा होता है और उसके बाद इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हमारे सामने आएंगे। चलिए बनाते हैं फटाफट आपके
सामने AFC बनने जा रहा है, आप इसे आराम से समझेंगे। 0 1 2 3 4 एंड 5। नीचे आपका दोस्तों आएगा आउटपुट, मैंने ले लिया आउटपुट, और यहाँ पर आपका आने वाला है AFC। AFC दोस्तों मेरा गया कहाँ तक है, 20 तक है, तो 5 5 तक सफिशिएंट है। तो I think 5 10 15, थोड़ा सा इसको और बढ़ा देते हैं, और ये 20 20 15 10 5 और 0, ठीक है। यहाँ पे हम लोग AFC लेके चलेंगे। तो चलिए।
दोस्तों बनाते हैं। सबसे पहली यूनिट की बात करूँ, जीरो यूनिट तो दोस्तों इन्फिनिटी है। इन्फिनिटी क्या होती है उसको मार्क कर पाना तो मेरे बस में नहीं है, पता नहीं कहाँ से आएगा। फर्स्ट यूनिट पे 20 है तो मैं मार्क कर लेता हूँ। फर्स्ट यूनिट पे 20 है, ये गई लाइन और ये 20 पे हमने इसको मार्क कर दिया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दूसरा हमारे पास 10 है तो ये 10 है, आपके सामने है 10, तो ये आपने 10 मार्क कर दिया, ठीक है। तीसरा दोस्तों हमारे सामने है 6.67, आपको नज़र आ रहा है, ये 5 है तो ये 6 हुआ, तो लगभग लगभग ये यहाँ से अगर मैं देखता हूँ तो अप्रॉक्सीमेटली ये हमारा 6.67 रहेगा दोस्तों। उसके बाद हमारे पास फोर्थ यूनिट पे दोस्तों 5 है, आपको दिख रहा है फोर्थ यूनिट पे 5 लिखा गया है तो मैं बना देता हूँ फोर्थ यूनिट पे 5 5 ये रहा आपके सामने, ये फोर्थ यूनिट, ये हमारा 5 हो गया। और उसके बाद फिफ्थ यूनिट पे दोस्तों 4 है, फिफ्थ यूनिट ये रही आपकी, और अगर 4 की बात करूँ तो लगभग लगभग यहाँ पे आएगा 4 दोस्तों, तो ये हमारा फिफ्थ यूनिट हो गई, ठीक है। अगर मैं इन सारे पॉइंट्स को ज्वाइन करता हूँ दोस्तों बहुत ज़्यादा ध्यान से तो मेरा AFC आएगा। चलिए मैं ज्वाइन कर ही देता हूँ। ये दोस्तों आपका AFC है दोस्तों, Average fixed cost. ये जो शेप इसकी आई है आपके सामने, जो शेप नज़र आ रही है, इस शेप का अपना एक नाम है और इस शेप का नाम है दोस्तों rectangular hyperbola. क्या बोला? hyperbola. बताओ, आजकल कर्व भी बोलने लग गए हैं और बोलते भी हाइपर हो गए हैं। तो AFC दोस्तों हमारा rectangular hyperbola curve है। अब अगर मैं AFC से रिलेटेड क्वेश्चन की बात करूं दोस्तों, तो AFC का सबसे पहला क्वेश्चन यही उठ जाता है कि AFC को rectangular hyperbola क्यों कहते हैं, why AFC curve is known as rectangular hyperbola। पहला सवाल तो यही आ जाता है। एक अच्छे टीचर की पहचान यही है कि वो हमेशा AFC से रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चन देने की कोशिश ज़रूर करेगा, क्योंकि AFC हमारा one of the most important topic है। इतना इंपॉर्टेंट TFC नहीं है जितना इंपॉर्टेंट AFC है। TFC तो नॉर्मल हो गया कि भाई पैरेलल रहता है, बातें खत्म होंगी, सेम रहता है, लेकिन जो ट्विस्ट AFC लेकर आता है और अलग अलग टाइप से ट्विस्ट लेकर आता है, उसमें पावर काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए AFC से रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा रहते हैं। तो पहला क्वेश्चन, AFC को rectangular hyperbola क्यों कहते हैं दोस्तों? बड़ा सिंपल सा इसका आंसर है, मैं आपको बताता हूँ। AFC का नीचे का जो एरिया है दोस्तों वो हर पॉइंट पर, हर पॉइंट का मतलब है किसी भी पॉइंट पर आप ले लीजिए, ठीक है। मैं फर्स्ट पॉइंट पे लूँ, सेकंड पॉइंट पे लूँ, थर्ड पॉइंट पे लूँ, फोर्थ पॉइंट पे लूँ, फिफ्थ पॉइंट पे लूँ। अगर मैं एक रेक्टेंगल बनाता हूँ, चलिए मानते हैं सेकंड पॉइंट पे एक रेक्टेंगल बनाते हैं हम लोग, ठीक है। ये हम एक रेक्टेंगल बना रहे हैं, ठीक है। रेक्टेंगल का दोस्तों फॉर्मूला होता है एरिया का, आपको बताइए, लेंथ इनटू ब्रेथ, ठीक है, आप लोग जानते हैं। अगर इसकी लेंथ हमारी 2 है, ये नीचे लेंथ है, ठीक है, और ब्रेथ इधर है तो ब्रेथ है 10, तो ये एरिया कितना आ गया, 20 आ गया, ठीक है। आपके सामने एरिया निकालो दोस्तों, एरिया आ रहा है 20, तो रेक्टेंगल का एरिया 20 आ रहा है। आप किसी भी पॉइंट पे ले लीजिए, मैं कहता हूँ किसी पॉइंट पे ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं कहता हूँ चलो फोर्थ पॉइंट पे लेते हैं, इस फोर्थ पॉइंट पे, ठीक है। ये बन गया दोस्तों रेक्टेंगल, ठीक है। लेंथ होगी हमारी कितनी, 4, और ब्रेथ होगी हमारी कितनी, 5। 4 इंटू 5 अगेन कितना आ गया, 20। क्योंकि ये कर्व के नीचे का हर पॉइंट का एरिया सेम आता है, इसलिए इस कर्व को हम लोग rectangular hyperbola curve कहते हैं। डेफिनेशन में अगर हम लिखना चाहें या इससे रिलेटेड लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि AFC के नीचे का जो एरिया है वो हर पॉइंट पे सेम आता है, हमेशा सेम ही आएगा। आप किसी पॉइंट पे निकाल लीजिए, जैसे मैंने आपको दो पॉइंट पे निकाल के दिखाया है, मैंने सेकंड पॉइंट पे निकाला और मैंने फोर्थ पॉइंट पे निकाला, एरिया 20 ही आ रहा है। ऐसी आपका AFC का जो एरिया रहेगा दोस्तों वो हमेशा सेम रहेगा, हर पॉइंट पे सेम रहेगा, इसीलिए AFC को rectangular hyperbola curve कहा जाता है। और अगर कभी जस्टिफाई करने को आ जाता है तो आप ऐसे दो पॉइंट लेके या तीन पॉइंट लेके जस्टिफाई कर सकते हैं रेक्टेंगल बना के कि देखिए हमारा रेक्टेंगल बना है और रेक्टेंगल का एरिया लेंथ इंटू ब्रेथ होता है और आपके सामने एरिया सेम आ रहा है, इसीलिए AFC को हम लोग rectangular hyperbola curve के नाम से जानते हैं, ठीक है। इतना आप ध्यान रख के चलेंगे। और क्वेश्चन दोस्तों डिस्कस करने से पहले हम लोग AFC के कुछ फीचर्स पढ़ लेते हैं और कुछ क्वेश्चन हमारे फीचर से ही निकल के आएंगे। तो दोस्तों AFC का सबसे पहला फीचर आपके सामने यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कि AFC decreases with increase in the level of output. AFC हमेशा आउटपुट के साथ साथ डिक्रीज होता है। आपको नजर आ रहा है कि AFC हमारा पहले इन्फिनिटी, फिर 20, फिर 10, 6.67, 5, 4। AFC हमेशा गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। जैसे जैसे आउटपुट बढ़ रहा है वैसे वैसे AFC गिरता जा रहा है। तो पहला पॉइंट दोस्तों यही है हमारा कि AFC हमेशा गिरता है, AFC हमेशा गिरता है, जैसे जैसे आउटपुट बढ़ेगा वैसे वैसे AFC हमेशा गिरेगा, ठीक है। दूसरा दोस्तों हमारा क्वेश्चन या पॉइंट हमारा जो रहता है दोस्तों, ठीक है, AFC curve is always downward sloping and do not touch x axis और वाई एक्सिस। AFC curve हमेशा downward sloping है, आपको नजर आ रहा है, और ना तो ये कभी एक्स एक्सिस को छुएगा ना कभी वाई एक्सिस को छुएगा। ऐसा क्यों दोस्तों? एक्स एक्सिस को AFC curve तभी छू सकता है जब AFC zero हो जाए, और AFC zero हो ही नहीं सकता। AFC कुछ ना कुछ तो रहेगा। इवन आप अगर 100 यूनिट तक भी जाते हैं तो भी 20/100 करके दोस्तों 0.2 आएगा, 0 नहीं आ रहा है, 0 से तो थोड़ा सा ऊपर ही है। तो AFC कभी भी एक्स एक्सिस को छू ही नहीं सकता और वाई एक्सिस को ये छूता नहीं, क्योंकि वाई एक्सिस कहाँ छुएगा, इन्फिनिटी से आ रहा है, तो ये छू ही नहीं सकता बिल्कुल भी। तो AFC curve ना तो कभी एक्स एक्सिस को छुएगा ना कभी वाई एक्सिस को छुएगा। तीसरा पॉइंट दोस्तों, AFC curve rectangular hyperbola curve होता है और इसके नीचे का एरिया हमेशा सेम रहता है आउटपुट पे, आपको पता है यार, ये तो AFC वाला आपको पॉइंट याद है, सबको पता है बहुत अच्छे से। और fourth point, AFC curve can never be zero because TFC is always present. तो मैंने आपको बताया कि AFC कभी जीरो नहीं हो सकता क्योंकि TFC हमेशा प्रेजेंट है, TFC जब तक मौजूद है AFC हमेशा कुछ ना कुछ रहेगा, 0.0 समथिंग होगा लेकिन जीरो नहीं हो सकता, जीरो से ऊपर ही रहने वाला। तो AFC curve ना तो कभी एक्स एक्सिस को छू सकता था, ना छू सकता है, ना छुएगा, टेंशन मत लीजिए बिल्कुल भी, ठीक है। ओके, ये दोस्तों फीचर आपके सामने आ रहे हैं, डिटेल आप पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, याद करना चाहें याद भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब एक क्वेश्चन क्या आ सकता है कि AFC curve हमेशा फॉल ही क्यों होता है, AFC हमेशा फॉल क्यों होता है या AFC curve हमेशा फॉल ही क्यों होता है, आपको इस बात की जस्टिफिकेशन देने को आ सकती है। तो कैसे जस्टिफाई करेंगे, इस शेड्यूल के हेल्प से आप जस्टिफाई कर सकते हैं। जस्टिफिकेशन आपने क्या कहना, यूनिट ली कि देखिए यूनिट बढ़ रही है, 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 TFC constant है और उससे AFC हमेशा गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। ऐसा क्यों हुआ वो भी बता देता हूँ दोस्तों। आपको पता है TFC हमेशा कांस्टेंट है, TFC same रहता है और जो आउटपुट है वो बढ़ता जाएगा। जब भी किसी भी टॉपिक में या कभी भी आपका न्यूमरेटर सेम रहे और डिनोमिनेटर बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, तो रिजल्ट हमेशा फॉलिंग ही आएगा। न्यूमरेटर का सेम रहना और डिनोमिनेटर का बढ़ना रिजल्ट को हमेशा कम करता जाएगा, करता जाएगा, करता जाएगा, करता जाएगा। इसी वजह से मेरा AFC दोस्तों हमेशा फॉल होता है, होता था और होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। यह है दोस्तों हमारा AFC, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, और इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए कि AFC rectangular hyperbola क्यों होता है, AFC हमेशा फॉल क्यों होता है, AFC curve कभी एक्स एक्सिस वाई एक्सिस को टच क्यों नहीं करता। तो आप बता सकते हैं कि AFC कभी जीरो नहीं होता, इसलिए वो कभी एक्स एक्सिस को टच नहीं करता, और AFC zero unit पर इंफिनिटी होता है और इंफिनिटी को प्लॉट करना पॉसिबल नहीं है, इसलिए वो कभी वाई एक्सिस को भी टच नहीं कर सकता। ये हमारे AFC से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हो सकते थे जिनके मैंने आपको आंसर दिए। मुझे उम्मीद है आपको बहुत अच्छे समझ आ गए होंगे, आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि एवरेज वेरिएबल कॉस्ट और एवरेज टोटल कॉस्ट क्या होती है। तो stay tuned to your YouTube channel 1 to 1 classes.